हेलो फ्रेंट्स हाज के इस वीडियो में हम बात करेंगे यह वाली प्रोब्लिम अगर आपको भी प्लेश्टोर खोलने के बाद आ रही है किस तरह के से आप अपने प्रोब्लेम को फिक्स करोगे ऑथन्टिकेशन इस रिक्वाइर लिखा है तो अपको क्या करना है वीडियो को पूरा इन तक देखे वीडियो अच्छे लगी तो लाइक और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कीज़े तो सबसे पहले आपको अपने फोन की जो है प्लेश्टोर को यहां से बंद कर दीजएगा और प्लेश्टोर को बंद करने के बाद यहां पर आपको नीचे क्लिक स्क्रोल डाउन करना है सबसे पहले आपको एक और चीज़ चेक करना ही कि आपने अपने फोन में गूगल अकाउंट एड कर रखा है गूगल अकाउंट लोगिन कर रखा है तो यहां पर आपको गूगल अकाउंट लोगिन करना है तो गूगल वाली स्रिक्षन में आपको चले जाना है और अकाउंट्स में जाने के बाद याप यापके फोन के जो अकाउंट से सारी शियो होना स्टार्ट हो जाएंगे तो याप पर सारी अकाउंट समझ शो हो रहे हैं अगर आपका Google अकाउंट नहीं बना हुआ है तो अकाउंट के उपर क्लिक करके आप यहाँ पर जो है Google के उपर क्लिक करेंगे और यहाँ से आपको जो है एक नई Google की अकाउंट बना लीनी है Google के आईडी यहाँ से आपको create कर लीनी है तो यहाँ पर थोड़ा सा वेट कीजिए और यहां से आपका जो भी information है जैसे Google account कैसे बना जाती है उसके लिए कई सारी वीडियोज है उसको आप देखकर अपना Google account बना लीजिए और Google account को add करने के बाद यहां पे आप Play Store में आईएगा और यहां पे देखे हमारा जो Play Store है वो सही तरीके से खुलना start हो जाएगा तो अगर आपको वीडियो आप एच्छे लगी तो लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करें